हालेलुया। आप सभी का स्वागत है इस subah ki prarthana में प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम में आप सभी को जय मसीह की। कलीसिया सभी जन इस पाक दिन के लिए, इस पवित्र दिन के लिए सभी जन प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करें। वो हमारा परमेश्वर जो हम सबको अपने बड़े अनुग्रह के द्वारा, अपने प्रेम के द्वारा, अनकंडीशनल प्रेम के द्वारा एक बार फिर से नए दिन में लेके आए। सभी जन प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करें। वो हमारा परमेश्वर जो हमें हर रोज़ संभालता है, हमारी मदद और सहायता करता है। आज कलीसिया प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करें। थैंक यू जीसस बोलते हुए आज एक एक जन परमेश्वर का धन्यवाद करें। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु। वो जलाली है, वो सर्वशक्तिमान है, वो परम प्रधान है, वो हमें चंगाई देने वाला है, वो हमें छुटकारा देने वाला है, वो हमारा उद्धार करता परमेश्वर, वो हमारा मुक्तिदाता है। आज परमेश्वर का धन्यवाद करें। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु। हर एक जन सबसे पहले परमेश्वर का धन्यवाद करें, प्रभु की भलाइयों को याद करें जो आज के दिन तक प्रभु ने संभाला, गुजरी रात संभाला, गुजरे दिनों में संभाला और अपने अनुग्रह के द्वारा, अपने प्रेम के द्वारा एक और नए दिन में, इस नई सुबह में परमेश्वर हम सबको लेके आए हैं। इसलिए परमेश्वर का धन्यवाद करें। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आज के दिन में शामिल नहीं हो पाए, वो प्रभु यीशु मसीह में सो गए हैं। परमेश्वर का धन्यवाद करें और वो प्रभु यीशु मसीह में सो गए और उनके परिवार में आज अशांति है। प्रभु का धन्यवाद करें कि हम आज के दिन में शामिल हुए और प्रभु ने हमें अपनी शांति से भरा। वो शांति जो परमेश्वर के वचन में लिखा है, प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि मैं तुम्हें अपनी शांति दिए जाता हूँ। प्रभु के वचन में लिखा है, प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि जैसे संसार तुम्हें शांति देता है वैसी नहीं, बल्कि परमेश्वर कहते कि मैं तुम्हें अपनी शांति दिए जाता हूँ। आज परमेश्वर का धन्यवाद करें। कलीसिया जहाँ कहीं से भी इस समय आप प्रभु यीशु मसीह की हजूरी के साथ कनेक्टेड है, आज परमेश्वर का धन्यवाद करें जो हम सबको बड़े फजल से, बड़े अनुग्रह से आज के दिन में परमेश्वर लेके आए। परमेश्वर ने हमें अपनी शांति से भरा, इसलिए परमेश्वर का धन्यवाद करें। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु। जहाँ कहीं से भी इस समय आप परमेश्वर की पवित्र और पाक और सामर्थ बड़ी हजूरी के साथ कनेक्टेड है, आज एक एक जन परमेश्वर का धन्यवाद करें। वो जलाली है, वो सामर्थी है। आज परमेश्वर का धन्यवाद करें। हमारी ज़रूरतों को पूरा करने वाले परमेश्वर का धन्यवाद करें। थैंक यू जीसस, धन्यवाद Yeshu. Thank you Jesus, hallelujah, praise the Lord, धन्यवाद Yeshu. Thank you Jesus, hallelujah. हर जन हर एक जन परमेश्वर का धन्यवाद करें। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु। थैंक यू जीसस. सभी जन परमेश्वर को धन्यवाद के बलिदान चढ़ाएं। परम प्रधान परमेश्वर को अपने पूरे मन से अपना उद्धारकर्ता मुक्तिदाता ग्रहण करते हुए आज परमेश्वर को अपने धर्म में बलिदान चढ़ाएं। वो हमारा परमेश्वर जिसके वचन में फिलिप्पियों में लिखा है कि किसी भी बात की चिंता मत करो, परंतु हर एक परिस्थिति में परमेश्वर का वचन कहता है कि प्रार्थना में और विनतियों के द्वारा धन्यवाद के साथ अपनी प्रार्थना परमेश्वर के सम्मुख उपस्थित करो। हालेलुया। धन्यवाद के साथ अपनी प्रार्थना निवेदन परमेश्वर की हजूरी में उपस्थित करो। आज परमेश्वर का धन्यवाद करें। किसी भी बात की चिंता नहीं करना, अपना सारी चिंता, अपना सारा बोझ एक एक जन आज परमेश्वर के हाथों में सरेंडर करते हुए थैंक यू जीसस परमेश्वर का धन्यवाद करें क्योंकि वह भला है और उसकी करुणा सदा की है। वो हमारा परमेश्वर जिसकी करुणा सदा की है। आज परमेश्वर का धन्यवाद करें। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु, थैंक यू जीसस, हालेलुया। वो हमारी ज़रूरतों को पूरा करके देता है। आज परमेश्वर का धन्यवाद करें। थैंक यू जीसस। परमेश्वर के पवित्र वचन पहला थिस्सलुनीका उसका पांच अध्याय उसका अठारह वचन में लिखा है, सब बातों के लिए परमेश्वर को धन्यवाद दे क्योंकि यीशु मसीह के अनुसार आप लोगों के विषय में परमेश्वर की यही एकमात्र इच्छा है कि हम अपने परमेश्वर को धन्यवाद के बलिदान चढ़ाएं, उसकी तारीफ करें, उसकी महिमा करें, उसकी स्तुति करें। वो हमारा परमेश्वर जो तारीफ के लायक है, जो धन्यवाद के योग्य है, आज उस परमेश्वर का धन्यवाद करते हुए थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु, थैंक यू जीसस, हालेलुया। हमारे प्रतिदिन के बोझ को हमारा परमेश्वर उठाता है, हमें अपने हाथों पर लिए फिरता है। आज परमेश्वर का धन्यवाद करें। थैंक यू जीसस बोलते हुए हर एक जन। इसलिए प्रभु का वचन कहता है कि यदि तुम मुझसे प्रेम रखो और मेरी शिक्षाओं में बने रहो, तो परमेश्वर का वचन कहता है कि जो मांगो वह परमेश्वर का वचन कहता है कि तुम्हारे लिए हो जाएगा। हालेलुया, थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु। परमेश्वर कहता है कि यदि तुम मुझ पर विश्वास रखो और प्रभु कहते हैं कि मेरी आज्ञाओं पे चलो और जो कुछ तुम प्रार्थना में मांगो वो परमेश्वर कहते हैं कि तुम्हारे लिए हो जाएगा। और आज आप दुखी हैं, परेशान हैं अपने जीवन को लेके, अपने हालातों को लेके, अपनी परिस्थितियों को लेके, अपनी पर्सनल लाइफ को लेके, अपनी मैरिड लाइफ को लेकर के आज आप चिंतित हैं, आज आप परेशान हैं। आज परमेश्वर के सम्मुख आएं, अपने आप को प्रभु के हाथों में सरेंडर करें, समर्पण करें परमेश्वर के हाथों में। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु बोलते हुए थैंक यू जीसस, हालेलुया। इसलिए परमेश्वर का वचन कहता है कि हर एक बात के लिए परमेश्वर को धन्यवाद कहें। हालेलुया, थैंक यू जीसस। वो हमारा परमेश्वर जो हमारा ध्यान रखता है, जो हमारी चिंता करता है। आज परमेश्वर का धन्यवाद करें और अपना बोझ प्रभु के हाथों में सरेंडर करें, क्योंकि आज आप अपनी परिस्थितियों को लेकर दुखी हैं, परेशान हैं। आपने जो कभी सोचा नहीं था ऐसी परिस्थितियां आपके साथ घटित हो रही हैं। आज परमेश्वर के हाथों में सरेंडर करें जो हमारे जीवन में सब कुछ पूरा करके देता है। और जहाँ कहीं से भी इस समय आप परमेश्वर की हजूरी के साथ, उसकी पवित्र, उसकी सामर्थ्य भरी हजूरी के साथ कनेक्टेड है, आज पूर्ण रीति से अपना बोझ, अपना सब कुछ, अपनी चिंता, अपना भार, अपना बोझ प्रभु यीशु मसीह के हाथों में सरेंडर करे। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु बोलते हुए वो जलाली है, वो सामर्थी है, वो हर दर्द से हमें आज़ाद करता है, रिहा करता है। क्योंकि जब आप अपने जीवन को देखते हैं तो आप कल जब रात को सोए तो आप अच्छी रीति से सोए हैं। हालेलुया। आपके शरीर में कोई दर्द नहीं था, कोई परेशानी नहीं थी, कोई बीमारी नहीं थी। और आज आप जब उठे हो तो आपके शरीर में दर्द है, आपकी बॉडी के हिस्सों में दर्द है, आज आप बीमार हैं, आज आप अपने शरीर में कमज़ोरी को महसूस कर रहे हैं। हालेलुया। आज परमेश्वर के हाथों में सरेंडर करें, अपनी ऐसी ही परिस्थितियों को परमेश्वर के हाथों में सरेंडर करें, क्योंकि वह हमें आज़ाद करने वाला परमेश्वर है। उसके पवित्र वचन में लिखा है, परमेश्वर के वचन में लिखा है कि वह कैद से छुड़ाने वाला परमेश्वर है। और कलीसिया, आज आप पाप की बंधुआई में है, आज आप बीमारियों की बंधुआई में है, आज आप के जीवन में आप अलग अलग तरह की बंधुआई में है, तो आज परमेश्वर अपने वचन से हमें छुड़ाना चाहता है, हमें आज़ाद करना चाहता है, हमें हील करना चाहता है, हमें उठा के खड़ा करना चाहता है, हमारे बंधनों से वो हमें आज़ाद करना चाहता है। इसलिए आज हर एक जन प्रभु यीशु मसीह के हाथों में सरेंडर करे। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु, थैंक यू जीसस। अपने जीवन को लेकर इतना चिंतित है, इतना चिंतित है, इतना चिंतित है कि अपने जीवन को ख़त्म करने का निर्णय किया है। एक बार परमेश्वर के करीब आए, वो आपको जीवन दान देना चाहता है, वो आज आपको अपने गले लगाना चाहता है और आपको वो अपनी शांति से एक बार फिर से परिपूर्ण करना चाहता है। आपको अपनी सामर्थ्य के कार्य को वो दिखाना चाहता है, वो अपनी महिमा को आज अपने जीवन में से प्रकट करना चाहता है। उसकी जो कल्पनाएं, उसकी जो योजनाएं, उसकी जो प्लानिंग हमारे जीवन के लिए है, वो सबसे अधिक है, वो महान है, जो हमारी सोच से बाहर है और वो हमारे जीवन के, के, के लाभ के लिए है। आज परमेश्वर से कहें, हर एक जन अपना मुंह खोले और कहें कि प्रभु आपकी योजनाओं को, आपकी प्लानिंग को मैं अपने जीवन में लेने के लिए तैयार हूँ। आप मेरे जीवन में सब कुछ पूरा करके देते हैं, आप मेरे जीवन में सब कुछ मुहैया करने वाले परमेश्वर हैं। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु, थैंक यू जीसस। इसलिए हर एक जन प्रभु के अद्भुत कामों का आज अपने जीवन में ग्रहण करें, आज अद्भुत गवाहियों का अपने जीवन में ग्रहण करें। आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं, हर एक जन अपने हाथों को स्वर्ग की ओर उठाए और हम उन लोगों के लिए एक मन होकर प्रार्थना करें जो लोग परमेश्वर के भवन में आना चाहते हैं और बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, रुकावटें हैं, बंधन है और जिसकी वजह से वो परमेश्वर के भवन में नहीं पहुँच पा रहे। बहुत सारी परिस्थितियाँ उनके घर में ही है, बहुत सारी परिस्थितियाँ उनके घर के सदस्यों से ही शुरू होती है जो उन्हें रोकते हैं परमेश्वर के भवन में जाने से। मौसम की वजह से रोका जाता है, जहाँ वो परमेश्वर के साथ संगति नहीं करने देना चाहते, इसलिए उन्हें रोका जाता है। ऐसी ऐसी परिस्थितियाँ उनके सामने खड़ी है, ऐसी ऐसी रुकावटें उनके सामने खड़ी है। आज हम प्रार्थना करते परमेश्वर की हजूरी से एक मन होके हर एक बंधन आज टूट जाए, आज टूट जाए। परमेश्वर, जो लोग आज आपके भवन में आना चाहते हैं, सब दरवाजे खुल जाए यीशु के सामर्थी नाम से, खुल जाए बंद रास्ते प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम से। वो रास्ते जो शैतान ने बंद कर रखे परमेश्वर के भवन में जाने से, आज बंधन टूट जाए और वो बंद रास्ते सारे के सारे यीशु नासरी के नाम से खुल जाए, यीशु नासरी के नाम से खुल जाए, यीशु नासरी के नाम से खुल जाए प्रभु यीशु मसीह के नाम से। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु, थैंक यू जीसस, हालेलुया।
हर एक जन अपने आप को सामर्थ्य परमेश्वर के हाथों में सरेंडर करे, सरेंडर करना शुरू करे। वो इस समय हमें आज़ाद करने के लिए हमारे बीच में है, हमारे जीवन में अपनी महिमा को प्रकट करने के लिए वह इस समय हमारे बीच में है। हमारे जीवन में अद्भुत और बड़े कामों को वो करने के लिए इस समय हमारे बीच में है। थैंक यू जीसस। हमें आज़ाद करने के लिए, हमें उठा के खड़ा करने के लिए, बंधनों को तोड़ने के लिए और हम सबको अपनी महिमा के लिए इस्तेमाल करने के लिए, हमारे जीवन में अपने उद्धार के कामों को पूरा करने के लिए हमारा परमेश्वर इस समय हमारे बीच में मौजूद है। आज एक एक जान परमेश्वर के हाथों में सरेंडर करे, सरेंडर करे, सरेंडर करे। अपने आप को, अपने आत्मा और अपने प्राण और अपने शरीर को, अपनी एक एक परिस्थिति को, अपने हालात को आज परमेश्वर के हाथों में सरेंडर करे। अपनी रिपोर्ट्स को, अपनी कमजोरियों को, वो कमजोरियां जिसकी वजह से आप बीमारी के बिस्तरे पे हैं, आपको इंजेक्शन लग रहे हैं, आप, आप वो वीकनेस की वजह से मेडिकेशन में है, आप आपको मेडिसिन लेना पड़ रहा है, बार बार बीपी लो, बार बार हाई हो रहा है, आपको प्रॉब्लम्स हो रही है, आपके जीवन में अशांति है। आज आप परमेश्वर की महिमा से दूर है। हालेलुया। आप प्रार्थना नहीं कर पा रहे, वचन को नहीं पढ़ पा रहे, आप परमेश्वर के भवन में नहीं आ पा रहे। आज परमेश्वर के हाथों में सरेंडर करें। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु, थैंक यू जीसस। और प्रार्थना में जाने से पहले आइए हम परमेश्वर की महिमा के लिए एक अद्भुत और बड़ी गवाही को सुनेंगे।
पास्टर जिस बहन का नाम है मैरी और ये झारखंड के रहने वाले हैं। और ये बहन बताते हैं कि ये sister the God of heaven church के साथ सिर्फ 10 दिनों से जुड़े हुए हैं। और ये बहन बताते हैं कि झारखंड से चंडीगढ़ आए हैं और ये किसी अपने रिश्तेदार के घर में, और ये बहन बताते हैं इनको पास्टर जी के बारे में नहीं पता था और ये पहले हर एक एक जगह जा चुके हैं पर इनको कोई भी हल नहीं हो रहा था। ये बहन बताते हैं कि इनको 6 सालों से इनके पेट में बहुत ज़्यादा लगातार दर्द हो रही थी और बहुत ज़्यादा परेशान थे। और ये बहन बताते हैं कि इतना ज़्यादा इनको भयंकर तरह से दर्द होता था कि इनको ये बताते कि सारा सारा दिन दर्द में ही रहते थे, हर एक समय इनके पेट में दर्द रहता था। और ये अपने आप को बहुत ज़्यादा, जैसे बताते हैं कि एक सुसाइड करने के सोच लेते हैं, उस तरह से इनका दिमाग पूरी तरह से हो गया था। और ये बहन बताते हैं कि इनके ऊपर दुष्ट आत्माओं के अटैक भी होते थे। जैसे दुष्ट आत्मा के अटैक होते थे उनको गुस्सापन बहुत ज़्यादा आता था और इनका शरीर पूरा कहते जकड़ जा, अकड़ जाता था और इनको चिड़चिड़ापन लगता था और इतना ज़्यादा इनको अटैक होते थे। और ये बहन बताते हैं कि इनको सपने में इनके ऊपर जैसे कि इनको इस तरह के सपना आता था कि इनके ऊपर सर्फ आया हो और इनके सिर के ऊपर बैठा हो, इनको डस ले, इस तरह से इनको गंदे गंदे दुष्ट आत्माओं के अटैक होते थे।
और इनका शरीर पूरी तरह से भारीपन लगता था। और ये बताते हैं कि एक दिन इनके मम्मी को सपना आया और इनके मम्मी बताते हैं कि ऐसा लगता था मेरे से कोई बात कर रहा है कि तेरी लड़की कभी भी ठीक नहीं हो सकती, वो बच नहीं सकती, मैं तेरी बेटी को लेकर जाऊंगा। और ये बहन बहुत ज़्यादा परेशान थे, बहुत ही दुष्ट आत्माओं से जकड़े हुए थे और इनको दुष्ट आत्माओं ने पूरी तरह से घेर कर रखा था। और ये बहन बताते हैं कि इनके ऊपर जादू टोना भी हुआ था, पर बहुत ज़्यादा परेशान थे, बहुत ज़्यादा निराशा में थे। ये बहन 2 जून 2024 संडे मीटिंग में जैसे ये बहन यहाँ पर थे, मौजूद थे चर्च में, और जैसे पास्टर जी बोल रहे थे हीलिंग प्रेयर में जिनको अभी ऑयल दिया जा रहा है, वो विश्वास के साथ प्रेयर ऑयल को अपने ऊपर अप्लाई किया जहाँ पर भी उनको प्रॉब्लम है। और जैसे इनको अनॉइंटिंग ऑयल दिया गया इस बहन को, इन्होंने अपने पेट पर अप्लाई किया, अपने सिर पर लगाया, और सच में जैसे ही इन्होंने लगाया मीटिंग में, वैसे ही बताते हैं कि इनका शरीर जो पहले पूरी तरह से भारीपन लगता था और पूरा जकड़ा सा लगता था और बहुत ज़्यादा परेशान थे, बहुत ज़्यादा निराशा में थे, कोई भी इनके पास हल नहीं था इस बहन के पास। पर इनको कि जो हमारे चर्च के विश्वासी हैं उन्होंने the God of heaven church के बारे में बताया कि आप एक बारी Pastor Deepti के चर्च में चलो, जो आपके लाइफ में परेशानियां प्रॉब्लम्स हैं वो परमेश्वर ज़रूर आपके प्रॉब्लम हल करेगा। और सच में जैसे ये बहन यहाँ पर आए थे मीटिंग में, संडे मीटिंग में, और वैसे जैसे इन्होंने ऑयल अपने ऊपर अप्लाई किया और वैसे ही ये बहन बताते हैं इनको इतना ज़्यादा इनके जो भारीपन था, ऐसे दुष्ट आत्मा इनके अंदर से निकल निकल के जा रही थी, जो कि छः सालों से इनके पेट में लगातार दर्द थी। और जैसे इन्होंने ऑयल को अप्लाई किया और छः साल से अटैक भी होते थे इनको दुष्ट आत्माओं के। और ये बहन बताते हैं कि जैसे पास्टर जी ने अभी प्रेयर किया, जैसे इन्होंने ऑयल को अप्लाई किया, अब इनकी जो दुष्ट आत्माएं थे वन बाय वन एक एक करके पूरी तरह से निकल चुकी। हालेलुया। अब आप इस वीडियो में देख सकते हैं कैसे इनके ऊपर जो अटैक पहले होते थे, किस तरह से शैतान इनको छोड़कर जा चुका है। हालेलुया।
हालेलुया। सभी जन जोरदार तालियों के साथ इस गवाही के लिए परमेश्वर का धन्यवाद करें। सभी जन सभी जन तालियों के साथ परमेश्वर का धन्यवाद करें और इनके आनंद में आ, आई हुई इनके जीवन में बड़ी गवाही के लिए सभी जन परमेश्वर का धन्यवाद करें। वो हमारा परमेश्वर जो आज़ाद करता है, जो असंभव को संभव करके देता है, जो किसी से नहीं हो सकता। परमेश्वर के वचन में लिखा है कि जो मनुष्य से नहीं हो सकता वही हमारा परमेश्वर हमारे जीवन में करने की ताकत और सामर्थ रखता है। हालेलुया, थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु। हर एक जन परमेश्वर का धन्यवाद करते अपने घुटनों पे आए। आइए हम प्रार्थना करेंगे। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु, थैंक यू जीसस। प्रभु प्रार्थना करते हर एक जनों के लिए, जितने जन इस समय आपकी हजूरी में प्रभु यीशु राजा, आज हर एक जनों को छू लीजिए, छू लीजिए, छू लीजिए परमेश्वर पिता। आज हम आपके आगे प्रार्थना करते सारे बंधन टूट जाए प्रभु यीशु मसीह के नाम से। हर एक बंधुआई से आज आजाद हो जाए। दुष्ट आत्मा के attack, Holy Ghost fire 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 प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम से। हर एक तरह की पेट की बीमारियां आज छोड़ के जाए, जाए, जाए प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी सामर्थी नाम से। हर एक तरह की पेट की बीमारियां, दर्द आज Holy Ghost fire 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 प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम से। आज कलीसिया ऐसे नहीं बल्कि इस दर्द के ऊपर, इस इन्फेक्शन के ऊपर, इस ट्यूमर के ऊपर, इस स्टोन के ऊपर, इस सिस्ट के ऊपर आज गुस्सा करे आत्मा में और कहे कि चल, तुझे यीशु के नाम से मुझे छोड़ के जाना होगा, तुझे यीशु नासरी के नाम से मेरे शरीर को छोड़ के जाना होगा, क्योंकि मेरे परमेश्वर के वचन में लिखा है, मेरे परमेश्वर का मुझसे वायदा है कि जो जो मेरी देह है वो मेरे परमेश्वर के पवित्र आत्मा का मंदिर है। इसलिए ए ट्यूमर, ए स्टोन, ए सिस्ट, ए दर्द, ए इन्फेक्शन, तू मेरे पेट में, तू मेरे शरीर में नहीं टिक सकता। आज तुझे जाना ही होगा, यीशु के नाम से जाना होगा, यीशु के नाम से। Holy Ghost fire fire fire, हर एक tumour Holy Ghost fire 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 प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम से। हर एक तरह की स्टोन आज आपको छोड़ के जाए, जाए, जाए प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम से। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु। कैंसर की बीमारियों से आजाद हो जाए, आजाद हो जाए। हर एक तरह का कैंसर का ट्यूमर आज आपके शरीर से वैनिश हो जाए, वैनिश हो जाए, वैनिश हो जाए यीशु के सामर्थी नाम से। आप जो घर अशांति में है, जिनके जीवन में अशांति है, आज हम शांति की घोषणा करते हैं आपके जीवन में यीशु के नाम से शांति उतरे, यीशु के नाम से आपके जीवन में शांति उतरे। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु। हर एक तरह के डर के आत्मा से आजाद हो जाए, घबराहट का दुष्ट आत्मा Holy Ghost fire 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 प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम से। पैरों की दर्द से आजाद हो जाए, घुटना की दर्द से आजाद हो जाए, पेट की दर्द से आजाद हो जाए, गले की दर्द से आजाद हो जाए प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम से। सर दर्द से आजाद हो जाए, पेट दर्द से आजाद हो जाए, बाजुओं की दर्द से आजाद हो जाए, हाथों की दर्द से आजाद हो जाए प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम से। हर एक तरह का दर्द आज आपके शरीर से जाए, आज आपके शरीर से जाए। आत्मिक दर्द आज आपको छोड़ के जाए प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम से जाए। जो प्रार्थना नहीं कर पा रहे, हम प्रार्थना करते परमेश्वर आपके सम्मुख इन्हें प्रार्थना करने का आत्मा दीजिए, इन्हें प्रार्थना करने का आत्मा दीजिए, ज्यादा से ज्यादा प्रार्थना करने का आत्मा दीजिए। और प्रभु यीशु राजा हम आपके आगे प्रार्थना करते हैं कि प्रार्थना के शूरवीर योद्धा बनाने के लिए प्रेमी पिता इन्हें खड़ा करने के लिए आज हम आपके आगे प्रार्थना करते हैं। हर एक बंधन इनके जीवन का टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए यीशु के सामर्थी नाम से। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु। दुष्ट आत्मा के अटैक, खिलाया पिलाया जादू टोना तंत्र मंत्र आज आपको छोड़ के जाए, आज आपको छोड़ के जाए, आपके घर से जाए, आपके बच्चों के जीवन से जाए, आपके हस्बैंड आपकी वाइफ के जीवन से जाए, जाए, जाए प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम से। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु।
जो हार्ट की प्रॉब्लम है आज यीशु के नाम से जाए, आज यीशु के नाम से जाए। बीपी की प्रॉब्लम से आजाद हो जाए, नसों की ब्लॉकेज, हार्ट की ब्लॉकेज इसी वक्त यीशु के नाम से जाए, इसी वक्त यीशु नासरी के नाम से जाए। जिन लेडीज के जीवन में शर्मिंदगी है, अभी तक बेबी ब्लेसिंग नहीं आया, परमेश्वर पिता जब आपके आगे प्रार्थना करते हैं इनके गर्भ को छूने के लिए, इनके वॉम्ब को छुए और ब्लेस कीजिए और अद्भुत और बड़ी गवाही के साथ खड़ा करने के लिए प्रेमी पिता आज हम आपके आगे प्रार्थना करते हैं। हर तरह का रुका हुआ काम चलने लगे, रुकी दुकानें चलने लगे, रुका हुआ बिजनेस यीशु के नाम से चलने लगे, यीशु के नाम से चलने लगे। टूटा हुआ रिश्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम से जुड़ जाए, कोर्ट केस से आजाद हो जाए। इस आने वाले वीक के दिनों में आज हम परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं और यीशु के नाम से जो वचन कहता है कि जो कुछ तुम यीशु के नाम से मांगोगे वह तुम्हारे लिए हो जाएगा। आज हम आने वाले हर एक हफ्ते के दिनों में प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से अद्भुत अद्भुत और बड़ी गवाहियों की घोषणा करते हैं, हर एक के जीवन में मिराकल की घोषणा करते हैं। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु, thank you Jesus. Miracle money प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से ब्लेस्ड हो जाए, ब्लेस्ड हो जाए आपके अकाउंट यीशु के नाम से ब्लेस्ड हो जाए। आने वाले इस वीक में आप अद्भुत और बड़ी गवाहियों को रिसीव करेंगे। Hallelujah. Good news, good news, good news in Jesus mighty name, good news in Jesus mighty name. Thank you Jesus, धन्यवाद यीशु, थैंक यू जीसस। बंद रास्ते परमेश्वर ने आपके जीवन के लिए खोल दिए। आने वाले दिनों में आपको, आप ऐसी अद्भुत गवाहियां देंगी, देंगे कि ये तो आपने सोचा ही नहीं था, पर प्रार्थना से परमेश्वर ने वो बंधन आपके जीवन के तोड़ दिए हैं। हालेलुया, थैंक यू जीसस। इसलिए हर एक जनों ने आ, अपने जीवन में जब भी प्रार्थना करना है तो यही कहना है कि प्रभु मुझे प्रार्थना करने का जीवन दीजिए, मुझे प्रार्थनादायक बनाए, मुझे प्रार्थना के योद्धा बनाए, मुझे सही प्रार्थना करना सिखाए, क्योंकि प्रार्थना हमारे जीवन के बंधनों को तोड़ देती है। प्रार्थना हमें शांति देती है, प्रार्थना हमें सही दिशा की ओर लेके जाती है, प्रार्थना हमें परमेश्वर के निकट लेके आती है। हालेलुया। प्रार्थना ही है जिसके द्वारा आप शैतान के बंधनों को तोड़ देते हैं, जिसके द्वारा आप शैतान को हिला देते हैं प्रभु यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से। इसलिए आपने परमेश्वर से जब भी प्रार्थना करें तो प्रार्थना का आपने आत्मा मांगना है। प्रभु मुझे प्रार्थना करने का आत्मा दीजिए, प्रभु मुझे सही प्रार्थना करने का आत्मा दीजिए। थैंक यू जीसस। और हम प्रार्थना करते हैं, जितने जन आज प्रार्थना करें परमेश्वर के सम्मुख रूह और सच्चाई से विश्वास की, आज परमेश्वर आपको अद्भुत गवाही के साथ खड़ा करे। बंधन टूट जाए हर एक तरह का आज आपके जीवन से। थैंक यू जीसस, धन्यवाद यीशु। जितने माँ बाप अपने बच्चों को लेकर परेशान दुखी है, आज बंधन टूट जाए, आज बंधन टूट जाए यीशु के सामर्थ्य नाम से। जितने लोग आज ट्रैवलिंग कर रहे हैं, परमेश्वर के आगे हम प्रार्थना करते हैं, प्रभु आने जाने मार्गों में मदद करे, सहायता करे, आज आपको संभाल के रखे। आप जहां कहीं भी आते और जाते हैं बड़ी गवाही के साथ खड़े हो जाए, बड़ी गवाही के साथ खड़े हो जाए। हर हानि, हर नुकसान, accident cancelled in Jesus mighty name. हर एक तरह की दुष्ट की प्लानिंग आज कैंसिल हो जाए। हर एक हानि नुकसान यीशु के नाम से cancel, be cancelled in Jesus mighty name. Thank you Jesus, धन्यवाद यीशु, थैंक यू जीसस, हालेलुया।
दया करो आशीष दो प्रभु, बड़ी गवाही के साथ खड़ा कर दिया, आपका धन्यवाद करते हैं। सारी प्रार्थना को सुन के उत्तर दे दिया, आपका धन्यवाद करते हैं। कर्जों से आजाद कर दिया प्रभु, आपका धन्यवाद करते हैं। अद्भुत और बड़ी गवाही के साथ खड़ा कर दिया, आपका धन्यवाद करते हैं। थैंक यू जीसस, धन्यवाद देश आपका आगमन नजदीक है। हर एक जनों का अपने आगमन के लिए तैयार करे, उसके लिए निर्दोष और निष्कलंक बनाए। आज भी आपका आगमन होने से सब महिमा में बदल जाए। प्रार्थना को प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। कलीसिया हर एक जन कहे आमीन। तो आज की प्रार्थना को सभी के साथ शेयर करें। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, Masihi Geet HD channel, the God of heaven channels को, तो चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल करें। और आज की प्रार्थना सभा जो 9 बजे शुरू हो जाएगी, तो सभी जन इनवाइटेड है, सभी जिन्होंने आना है परमेश्वर की हजूरी में आप विश्वास के साथ। और जब आप परमेश्वर के ज़रिए में विश्वास के साथ आते हैं तो परमेश्वर आपके विश्वास का आदर करते हैं और आपको अद्भुत और बड़ी गवाहियों के साथ प्रभु यीशु मसीह खड़ा करते हैं। और जिन लोगों के जीवन में गवाहियाँ आई हैं तो गवाही को देना नहीं भूलना। अपनी गवाही का वीडियो रिकॉर्डिंग बनाएं और व्हाट्सएप के नंबर पर सेंड करें। और जो लोग प्रार्थना कराना चाहते हैं, प्रेयर सेंटर में कॉल करके आप प्रार्थना करवा सकते हैं। अपने दान, अपने बीजों को परमेश्वर के राज्य में आप बोएं क्यूआर स्कैनर के जरिए, बैंक डिटेल के जरिए। और सभी जनों को इन्वाइट करते हैं 25 जुलाई की बड़ी प्रार्थना सभा के लिए। अभी से अपनी टिकट्स को बुक करें, अपने इंतजाम करना शुरू करें। और जो लोग आपके साथ आना चाहते हैं उनकी भी तैयारी करें। लगातार प्रार्थना में बने रहें और अपनी प्रार्थना में पास्टर जी के लिए, चर्च भवन की ज़मीन के लिए, चर्च की एक एक ज़रूरत के लिए, पूरी टीम के लिए लगातार अपनी प्रार्थना में याद रखें। सभी जन प्रभु यीशु मसीह में सर्वदा आनंदित रहें, प्रभु में दिन प्रतिदिन बढ़ते चले जाएं। आप सभी को जय मसीह की। सभी जन कलीसिया बुलंद आवाज से कहें हालेलुया।